ग्रह नक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल तथा तुलाराशी में चंदरमा बिराजित रहेंगे दिशासूल के अगर हम बात करें तो पश्चिम दिशा में होंगे इसलिए पश्चिम दिशा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा अगर किसी कारण वस पश्चिम दिशा की यात्रा करना बहुत जड़ा आवश्य हलाकि राहुकाल का निर्णय आप अपने क्षेत्र के पंचांग अत्वा के लेंडर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई छेत्रों में माना जाता है और कई छेत्रों में नहीं भी माना जाता है दैनिक ग्रह गोचर के दिहम बात करें तो ग्रहों के राजा सूर्य द जो कि धनु राशी में वहीं चंद्रमा तुला राशी में मंगल ग्रह धनु राशी में बुद्ध ग्रह रष्चिक राशी में देव गुरू ब्रहस्पती जो कि मेस राशी में शुक्र ग्रह रष्चिक राशी में शनिदेव कुम्ब राशी में राहू ग्रह मीन राशी में था केतु ग्रह कन्या राशी में विराजित रहेंगे इस देनिक ग्रह गोचर के अनुसार मेश मिथुल सिंग तुला एवं धनू ये पांच राशियां सबसे दिख भागिशाली रहने वाली है कारिक्षित्र में इनको नती और प्रगतिक है उत्तव अउसर प्राप्त हो सकते हैं धनलाप के साथ नया काम नई जुम्मेदारी नया मुकाम भी इनको प्राप्त हो सकता है तो कुल मिला करके पांच राशी वालों के लिए दिन सबसे खास साबित होगा अब हम आपको मेश से ले करके मीन सभी बारा राशी वालों का देनिक राशी फ़ल बताने जा रहे ह शुख मुहत की अगर हम बात करें तो शुक्रवार का दिन है और शुक्रवार का दिन सबसे पहला जो शुख मुहत रहे गा वो सुबह छे बजे से लेके साड़े साथ बजे तक चर का चोगड़या तथा सुबह साड़े साथ से लेकर के नो बजे तक लाब का चोगड़या और नो बजे से लेकर सुबह साड़े दस बजे तक अमरत का चोगड़या रहेगा और उसके बाद दो पहर में बारा बजे से लेके डेड़ बजे तक शुब का चोग्रिया रहेगा शाम के समय साड़े चार बजे से लेके छे बजे तक चर का चोग्रिया रहेगा इस दोरान यदि आप कोई भी शुब काम करते हैं, मांगलिक कारी करते हैं, नया कारी करते हैं तो आपको आगे चल करके अधिक से अधिक फाइडे का संयोग बन सकता है अब हम आपको मेस से लेकर किमीन सभी बारा राशी वालों का दैनिक राशी पल बताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्दक वीडियो को अंत तक देखेगा और देखने के बाद अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी कर दीजिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेस रासी की कोई पुराना विवाद यदि चल रहा है तो आपसी सूजबूच से हल हो जाएगा जिससे रिष्टे दोबारा मधूर हो जाएंगे अपनी पिछली गलतियों से सीख लेकर के वर्तमान को सुधार ने हेतु मनन करे और अपनी योजनाओं को क्रियानवित करे जल्दबाजी में कोई भी निर्णे न ले तथा पुरानी गलतियों को बिलकुल भी न दोराएं किसी प्रकार का जूटा आरोप प्रत्यारोप आपके उपर लग सकता है अंजान व्यक्तियों के सलापर ध्यानने दे कर अपनी बनाई हुई नीतियों पर ही आपको काम करना चाहिए और उपाई के रूप में यदि आप हनुमान जी के मंदिर में कोई भी लाल फूल चड़ देंगे तो आपका दिन शुपफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की किसी विशिष्ट कारी को पूरा करने में आपकी मेहनत आज कामियाब होगी जैसे घर और समाज में आ प्रकार के कारियों से आपको बचना चाहिए उपाई के रूप में शंकर भगवान के मंदिर में सफेद फूल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं मिथुन कारियों में व्यतित करेंगे जैसे मैंसिक वर शारीरी गृप से काफी हद तक अपने आपको उर्जावान महसूस करेंगे किसी खास उपलबधी को हासिल करने में आप सक्षम रहेंगे कोई समय समाजिक गतिविधियों में आपका व्यतित होगा कोई ऐसा समाचार आपको मि आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की आपकी विनम्र तथा सहयोगी स्वभाव दूसरों के लिए मिसाल बनेगा तथा घर और आसपास के वातावरन में आपकी तारीफ और मान समान जैसे इस्तित उपयोग कर रहे हैं इसलिए किसी की मड़ट करने से पहले उसकी मनशा को समझना अति अवश्यक होगा वरन्या लोगों की बातों में आकर आप अपना नुकसान भी कर सकते हैं उपाई के रूप में यदि आप दही में शकर मिला करके संकर भगवान के मंदिर में दान तो आपका डेन शुफलदाई सावित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की भविश्य संबंधी फेसलों को लेने के लिए आज बहुती उत्तम दिन है किसी अंजान व्यक्ति से अचानक मुल मसूर की दाल और गुड गाई को खिलाना आपके लिए शुफलदाई सावित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आपका क्रीम होगा अब हम बात करते हैं कन्या राशी की किसी भी परिस्तिती में अपने आत्मेश्वास वा आत्मबल को कमजोर ना होने दे इस समय तरक्की के नए रास्ते खुलेंगे और भाग्य आपका सायोग करेगा परिस्तितियों अनुकूल है इसका भरपूर उप्योग आपको करना चाहिए संतान पक्ष की चिंता रहेगी विध्यार्तियों को अपनी किसी विशेस कारी में सफलता प्राप्त हो भागिशली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की आज परिवार संबंदित कुछ महत्वपूर्ण निरणय आपको करने पड़ेंगे जो कि बहुत ही सकारत्मक परिणाम आपको देंगे किसी खास व्यक्ति से मुलाकार लाबदायक सिद्ध होगी आपके रुके हुए काम पूरे हो जाएंगे दिन भर कुछ व्यर्थ के कारियों में आप व्यस्त रहेंगे जिसकी वजह से थकान वचिर्चरहट आप महसूस करेंगे किसी को भी पैसा उधार देते समय चान बीन अवस्य करे क्योंकि वापसी के जंभावना बहुत ही मुस् भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासी की आप अपनी कारी संबंदी योजनाओं को आज बहतरीन तरीके से बना पाएंगे किसी प्रभावशाली व्यक्ति से मुलाकात आपको एक नई दिशा प्रदान करेंगी पैत्रिक काम इस सिगित आपको करने पड़ सकते हैं नय जन संपर्क आपके लिए फाइदयमन साबित होंगे उपाई के रूप में भोजन के बाद यदि आप कोई भी मीठी वस्तु खाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा कार में उत्सव भरा माहोल रहेगा किसी अटके हुए काम को पूरा करने के लिए उचित दिन है अपनी योजनाओं को क्रियानवित करने से पहले उसके सभी पहलूओं पर भली भाती विचार करें बहतर होगा कि किसी अन्य व्यक्ति की सलाह अवश्य ले रूपिय पेसे के म रंक नो होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की आपके साथ कुछ ऐसी इस्तिती घटि थोलने के वाली है जिससे आपको लगेगा कि इसी देवी शक्ति या इश्वर का भरपूर आशिरवाद आपके साथ है अपनी प्रतिभाओं को भली भाती आपको चेक करना चाहिए पैसो के लेंदेन में भी साउधानी बरतने की आउशकता होगी और उपाई के रूप में भगवान विश्णु जी के मंदिर में चने की डाल का दान करना आपके लिशुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक दो होगा भाग अपनी किसी दुविधा के दूर होने से राहत मिलेगी और भविश्य संबंधी फैसलों को लेने के लिए उनके अंदर हिम्मत आएगी कभी-कभी आपका शंकालू स्वभाव आपके बंते कारियों में रुकावत उत्पन न कर सकता है इसलिए ऐसे स्वभाव से आपको बच खाएंगे तो आपका देन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपका बादामी होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की आज गरह की स्थितियां पूर्ण तह आपके पक्ष में है काफी लंबे समय से चली आ रही किसी परेश पर लाल कुमकुम का तिलक लगाएंगे तो आपका देन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा तो मित्रो या बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाय तथा भागिशाली अंक और भाग गिशाली रंग हमने आपको बताए हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा कमेंट करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्काल लीजि सादर जैसी क्रश्न सादर धन्यवाद